तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही मोदी को, मोदी के परिवार को गाली देने पर उतर आए हैं ये गाली क्यों दे रहें पता हैं? ये मोदी उनको आँखों में चूपता क्यों है? इसका कारण है, मैं इनके सैंकडों हजारों करोड रुप्यों के गोटालों की पोल खोल रोहा हूँ मैं इन लोगों के परिवार के खिलाप, परिवार बाद के खिलाप मैं व्यक्तिकरारों किसी पर नहीं लगाया है परिवार बाद के खिलाप आवाज उठाता हूँ, मैं सही करता हूँ नहीं करता हूँ अभी किसंडेडी ने सब का सुस्थ बताया कौन किसका परिवार में क्या कर रहा है आप जम्मू कस्पिर से लेकर तमिल नारु सक देखिए जहां जहां परिवार बादी पार्टियां राज करिया है वो परिवार तो मजबुत हुआ लेकिन वो राज्य बरबाद हुआ है कि नहीं हुआ है वो परिवार मजबुत हो गए वो राज्य मजबुत नहीं हुआ क्या ये परिवार बादी राजनीती चलनी चाहिए ये परिवार बादी पार्टियां लोगतंत्र की विरोधी है कि नहीं है ये परिवारबादी पार्टिया टैलेंट की विरोधी है नहीं है ये परिवारबादी युवा की विरोधी है नहीं है जब मैं ये कहता हूँ देले क्या कहते है जब मैं परिवारबाद का विरोध करता हूँ जब मैं कहता हूँ कि परिवारबाद लोगतंत्र के लिए खत्रा है जब मैं कहता हूँ कि परिवारबाद नई टैलेंट को उभरने नहीं देता जब मैं कहता हूँ कि परिवारबाद युवाओं का अवसर रोकता है तो ये लोग जवाब नहीं देते हैं उस पूलता क्या कहते हैं ये कहते हैं मोदी का कोई परिवार ही नहीं है गया परिवार वालों को चोरी करने का लाइसन बिल गया है क्या लेना तुम्हारा परिवार है इसले चोरी के एक ही कुटम के पचास पचास लोग उच्छ पदोपरू साज्य में विराजबैद हो जाते है क्या ये लोकतंत्र है क्या